पिचासी पैसा ये बीच के इनके दलाल खा जाते थे। ये नया भारत है, लेकिन अगर कोई छेड़ेगा तो उसको छोड़ता भी नहीं है। आपके बाप दादों की, आपके पूर्वजों की जो संपत्ति होगी उसमें से आधी संपत्ति ये लोग ले लेंगे। हमें जजिया कर वाली सरकार नहीं चाहिए, जजिया कर वाली पार्टी नहीं चाहिए। पिचासी पैसा ये बीच के इनके दलाल खा जाते थे, जनता टकटकी लगाई देखती रहती थी, लेकिन उस तक योजना का लाभ नहीं पहुंचता था। बहनों और भाइयों, मोदी जी ने डी बी टी के माध्यम से, डायरेक्ट बेनिफिट स्कीम के माध्यम से आज पैसा सीधे गरीब के खाते में पहुंच रहा है। और यही कारण है देश के अंदर अस्सी करोड़ लोग पिछले चार वर्ष से फ्री में राशन की सुविधा का लाभ प्राप्त कर रहे हैं। साठ करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत में प्रतिवर्ष पांच लाख रुपए की आयुष्मान भारत की सुविधा प्राप्त हो रही है। बहन और भाइयों, पचास करोड़ गरीबों के जनधन अकाउंट खुल गए हैं। बारह करोड़ किसानों को किसान सम्मान निधि का लाभ मिल रहा है। के घर में शौचालय बन गए हैं। दस करोड़ गरीबों के घर में उज्ज्वला योजना का कनेक्शन भी पहुंच गया है। चार करोड़ गरीबों के मकान बन गए हैं। और मोदी जी ने कहा है कि जब चार जून को फिर एक बार मोदी सरकार बनेगी तो सत्तर वर्ष से ऊपर के हर एक बुजुर्ग को पांच लाख रुपए प्रतिवर्ष उपचार के लिए आयुष्मान कार्ड उपलब्ध करवाएंगे। मोदी जी की घोषणा है और मोदी की गारंटी भी है कि जितने बचे हुए गरीब होंगे, जिनके पास मकान नहीं होगा, उन गरीबों को भी एक एक मकान उपलब्ध करवाएंगे। बहन और भाइयों, एक और एक और मोदी जी के नेतृत्व में, एक और मोदी जी, हाँ कोई बात नहीं, बैठ जाओ, उधर उधर बैठ जाओ, आराम से बैठ जाओ, एक तरफ बैठ जाओ। एक और, भाई छेड़ो मत उसको, बैठा दो, वहीं पे बैठा दो। एक और मोदी जी के नेतृत्व में, एक और मोदी जी के नेतृत्व में, एक और मोदी जी के नेतृत्व में देश का सम्मान बढ़ा है, देश की सीमाएं सुरक्षित हुई हैं, आतंकवाद और नक्सलवाद की समस्या का समाधान हुआ है। अरे भाई काहे छेड़ रहे उसको, उत्साही नौजवान उसको एक तरफ बैठा दो आराम से, वहां पर एक तरफ बैठ जाएगा, एक तरफ बैठा दो।
बहनों और भाइयों, ये कांग्रेस और आर जे डी की सरकार जब थी, रोज आतंकवादी हमले होते थे। सुबह अखबार पढ़ते उठ, उठते ही पढ़ते थे, एक नया घोटाला सामने आता था और सायकाल होते होते सायकाल होते होते कहीं आतंकी विस्फोट और आतंकी वारदात की सूचना आ जाती थी। बहन और भाइयों, आज आप देखते होंगे मोदी जी ने आतंकवाद और नक्सलवाद की समस्या का समाधान कर दिया। अब तो कहीं जोर से पटाखा भी फट जाए ना तो पाकिस्तान सबसे पहले सफाई देता, कहता साहब मैंने नहीं किया है। उसे मालूम है ये नया भारत है, छेड़ता नहीं है, लेकिन अगर कोई छेड़ेगा तो उसको छोड़ता भी नहीं है। ये नया भारत है, ये नया भारत सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक के लिए भी हमेशा तैयार रहता है। अगर कोई हमारे नागरिकों को मारेगा तो उसके घर में घुस करके उसका काम तमाम करने का कार्य भी नया भारत करता है। बहन और भाइयों, आतंकवाद और नक्सलवाद की समस्या का भी समाधान हुआ है। और इन सब के साथ साथ जो सबसे बड़ी बात थी, जो कांग्रेस और आर जे डी को अच्छा नहीं लग रहा है, पांच सौ वर्षों का इंतजार समाप्त कर दिया। अयोध्या में प्रभु रामलला विराजमान हो गए, हो गए ना। और बिहारवासी तो इतने मगन हैं प्रभु रामलला के आने पर, क्योंकि मां जानकी का मायका जो बिहार में है, तो सब लोग खुश हैं कि प्रभु अयोध्या में फिर से विराजमान हो गए हैं। आज भगवान राम का राज तिलक भी हो रहा है, सूर्य तिलक के रूप में हो रहा है। आज भगवान राम अयोध्या में अपना जन्मोत्सव भी मना रहे हैं, होली भी मना रहे हैं। ये सब किसके कारण? मोदी जी के कारण। किसके कारण? आज आप अयोध्या जाके देखिए, ऐसी चमका दी गई अयोध्या, ऐसी चमका दी गई, ऐसी चमका दी गई, आपको लगेगा कि अयोध्या प्रभु राम के समय की अयोध्या आ गई है। कभी अयोध्या जाकर के देखें आप। महर्षि वाल्मीकि की साधना स्थली यहां पर है। और बहन और भाइयों, महर्षि वाल्मीकि के नाम पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का निर्माण अयोध्या धाम में हुआ है।
निषाद राज भगवान राम के मित्र थे। वहां जितने भी यात्री विश्रामालय हैं सब निषाद राज के नाम पर हैं। श्रद्धालुओं के लिए फ्री भोजन की व्यवस्था अयोध्या में ये माता सबरी भोजनालय से प्राप्त होता है। बहन और भाइयों, आज आप अयोध्या में जाएंगे, एक नई अयोध्या का एहसास होगा और इस नई अयोध्या के लिए आज हम सबको मोदी जी को हृदय से धन्यवाद देना चाहिए। और इसीलिए मैं आज आपके पास आया हूं कि बहनों और भाइयों, भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए देश का सम्मान बढ़ा रही है, देश की सुरक्षा के लिए कार्य कर रही है, देश के अंदर समृद्धि के लिए, विकास के लिए, विरासत के लिए, गरीब कल्याण के लिए कार्य कर रही है। तो दूसरी ओर ये कांग्रेस और आर जे डी का गठबंधन, ये गठबंधन एक इसका उद्देश्य क्या है? गठबंधन का उद्देश्य है कि सत्ता प्राप्त करना, मिलकर के लड़ना और जीत करके लूटना। लूटने की क्या स्वतंत्रता देंगे आप इनको? कतई नहीं देना है। बिहार को जे डी यू और बी जे पी की सरकार ने जिस अराजकता से उबारा है, आज बिहार को उधर नहीं जाने देना है। बहन और भाइयों, मैं तो आपसे कहने के लिए आया हूं, मैनिफेस्टो में आप देखिए, मोदी जी ने कहा है हम आत्मनिर्भर और विकसित भारत बनाएंगे, लेकिन कांग्रेस और इनके सहयोगी क्या कहते हैं? बिहार में लालू जी कहते हैं कि सभी ओ बी सी का आरक्षण मुसलमानों को दे देना चाहिए। क्या मिलना चाहिए क्या? और कांग्रेस का मैनिफेस्टो भी क्या कहता है? कांग्रेस का मैनिफेस्टो कहता है कि अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जाति के आरक्षण का लाभ इनसे काट करके मुसलमानों को देंगे। क्या आप इसको इसको स्वीकार करेंगे क्या? और बहनों और भाइयों, दूसरी खतरनाक बात जो इन्होंने कही है, वो कही है, जब राहुल गांधी से पूछा गया कि भाई गरीबी के लिए क्या करेंगे, क्योंकि मोदी जी ने तो दस वर्ष में पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से उभारा है, मुक्त किया है, खुशहाल जीवन की ओर मुक्त उन्हें आगे बढ़ाया है। तो राहुल जी कहते हैं एक झटके में गरीबी हटा देंगे। कहा कैसे? उन्होंने कहा मैं हर एक परिवार की संपत्ति का सर्वे कराऊंगा और सर्वे करा करके उसमें वरासत टैक्स लगाऊंगा। बहन और भाइयों, वरासत टैक्स का मतलब आप समझे, ये वरासत टैक्स का मतलब है आपके बाप दादों की, आपके पूर्वजों की जो संपत्ति होगी उसमें से आधी संपत्ति ये लोग ले लेंगे और आधी संपत्ति लेने के बाद फिर उसको पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से जो घुसपैठिए भारत के अंदर आए होंगे उनको बंदर बांट करेंगे। आप मुझे बताइए, आपके पास दो कमरे का घर है, आपके पिताजी ने, आपके दादा ने बना करके दिया है, और वो दो कमरे के घर में एक में आप रहे, एक कमरे में आप रहे, एक कमरे में जबरदस्ती किसी मुसलमान को, घुसपैठिए को दे देंगे, क्या आपको स्वीकार है क्या? अरे क्या हो गया इस कांग्रेस को? इसके अंदर लगता औरंगजेब की आत्मा घुस गई है। औरंगजेब, बहन और भाइयों, मुगलों का सबसे क्रूर बादशाह हुआ था और कोई शरीफ मुसलमान भी अपने पुत्र का नाम औरंगजेब नहीं रखता, क्योंकि औरंगजेब ने औरंगजेब ने अपने भाई की हत्या की, फिर औरंगजेब ने अपने बाप को कैद कर दिया था। और अगर औरंगजेब की कारस्तानी को देखना हो तो पटना की खुदा बख्श लाइब्रेरी में जाकर के पढ़िए, उसमें शाहजहां की जीवनी के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। शाहजहां कहता है ऐसा कमबख्त पुत्र किसी को पैदा ना हो, क्योंकि क्योंकि यह जीते जी तो पानी के लिए शाहजहां को तरसाया था और मरने के बाद भी उसने कहा कि यह तो क्या, इससे अच्छा तो ये हिंदू है। तो जीते जी अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान करता है, उनका आदर सत्कार करता है और मरने के बाद श्राद्ध और तर्पण करके उनको पितरों को जल देने का काम करता है। बहनों और भाइयों, ये औरंगजेब ने जजिया कर लगाया था हिंदुओं पे। ये मंदिर जो तोड़े गए थे काशी विश्वनाथ का, मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि का, ये इसी दुष्ट औरंगजेब ने तोड़े थे। और बहन और भाइयों, ये औरंगजेब जजिया कर लगाया था, कहता था या तो कर दो नहीं तो मुसलमान बनो। उस समय का ये जजिया कर, ये वरासत टैक्स कांग्रेस का ये जजिया कर है। हमें जजिया कर वाली सरकार नहीं चाहिए, जजिया कर वाली पार्टी नहीं चाहिए। और इसीलिए मैं आया हूं आपसे कहने के लिए कि आत्मनिर्भर और विकसित भारत के लिए देश की आवाज के साथ हमें भी एकजुट होकर के चुनाव जिता करके भेजना है। डॉक्टर संजय जायसवाल उच्च शिक्षित चिकित्सक हैं, इनके पिताजी भी डॉक्टर मदन प्रसाद जायसवाल जी भी, हम मैं भी उनके साथ सांसद था, डॉक्टर संजय जायसवाल भी मेरे साथ सांसद थे और साथ साथ विकास की चर्चा करते थे, बिहार के बारे में चर्चा करते थे, यहां के गरीबों के बारे में चर्चा करते थे, यहां के उत्थान के बारे में चर्चा करते थे। और इसीलिए मैं आज आपके पास आया हूं, संजय जायसवाल के लिए विशेष रूप से आया हूं। उत्तर प्रदेश में भी चौदह सीटों पर चुनाव होने हैं, लेकिन मैंने कहा जाऊंगा संजय जायसवाल के लिए जरूर। और बहनों और भाइयों, इसीलिए आपके पास आया हूं। डॉक्टर संजय जायसवाल को चुनाव जिता के भेजेंगे? अरे दोनों हाथ उठा के, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, जहां तक आवाज जा रही है, दोनों हाथ उठा करके मुझे बताओ। बहनों और भाइयों, मैं इसलिए बोल रहा हूं, देखो मैं धन्यवाद दूंगा कि मेरे आने के पहले आपने यूपी से बुलडोजर मंगा दिया, और ये ये माफिया और आतंकवादियों का सबसे अच्छा उपचार है। मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे, बनेंगे। इसके लिए संजय जायसवाल को जिताना होगा। जिताएंगे, जिताएंगे। कल एक दिन का समय है, एक दिन देश के लिए देंगे। इसके लिए आपको एक काम करना होगा, जितने लोग यहां पर आए हैं आपसे मेरी अपील होगी, कल एक दिन पंद्रह घरों में जाकर के जितने सदस्य होंगे, वयस्क मतदाता होंगे, उनसे कमल चुनाव चिन्ह पर वोट देने की अपील करके और परसों उन्हें मतदान केंद्र पे लेके जाना है। लेके जाएंगे, लेके जाएंगे। मैं आश्वस्त होकर के जाऊं, मोदी जी को आश्वस्त करूं कि यहां से डॉक्टर संजय जायसवाल भारी बहुमत से चुनाव जीत के जाएंगे। सहमत हैं? तो फिर मेरे साथ बोलेंगे, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की जय। श्री राम, जय जय श्री राम।